हेलो बच्चों, स्वागत है आपका Doubtnut learn and fun class 10th के चैनल पे। हम हैं आपके भैया मैथ्स के विवेक भैया, और आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं quadratic equations. बहुत सारे बच्चों ने, मतलब बहुत सारे बच्चों ने हमें बोला कि quadratic equation करवाओ भैया, quadratic equation करवाओ सर, quadratic equation करवाओ करवाओ करवाओ। तो आज उन सभी की इच्छाओं को पूरा करते हुए हम इस चैप्टर को लेके आए हैं आपके सामने, और कोशिश करेंगे कि इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट, सारे के सारे क्वेश्चंस तो एक साथ नहीं हो सकते ना एक क्लास में, चाहे वो कितने घंटे की क्लास हो, है ना, 2 घंटे की लगाएंगे, 3 घंटे की लगाएंगे, फिर जाके सारे के सारे क्वेश्चंस होंगे, तो वो पॉसिबल नहीं है 2 घंटे की आप क्लास देखो। चलो तो quadratic equation को स्टार्ट करते हैं, वन शॉट रिवीजन लेते हैं quadratic equation की। और क्या क्या है आज की क्लास में? आज की क्लास में सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि quadratic equation चैप्टर से रिलेटेड है। अब पहले तो हम वेटेज की बात कर लेते हैं। आपको ये पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं उसके पेपर में, आपके बोर्ड के पेपर में कितने मार्क्स का आता है। तो बेसिकली जो अलजेब्रा होता है वो 20 मार्क्स की आती है आपकी, मैक्सिमम, अ, वेटेज है इस अकेले यूनिट का, जिसके अंदर 4 चैप्टर है, जिसमें से एक चैप्टर है आपका quadratic equation. इस अकेले चैप्टर की जो वेटेज होती है वो 5 से 6 मार्क्स की होती है, ठीक है, 5 टू 6 मार्क्स की वेटेज होती है, जो कि ये अकेला चैप्टर रखता है, जिसमें से, अ, objective type questions, short answer types questions and specially long answer type question, जो कि 5 मार्क्स के क्वेश्चन, 5 मार्क्स की फॉर्म में आते हैं, ठीक है। 5 मार्क्स में डेफिनेट एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो ये चैप्टर इतना ज्यादा जरूरी है, अकेला 6 मार्क्स यही लेके आ रहा है। फाइनल एग्जाम की बात हो रही है अभी, ठीक है। अब हाफ ईयरली जिसके नहीं हुए हैं या जिसके हो रहे हैं, अब वो खुद ही लगा सकता है कितने मार्क्स का आएगा ये अकेला चैप्टर, ठीक है। अब quadratic equation में बेसिकली 3 मेजर टॉपिक्स होते हैं। पहला तो इंट्रोडक्शन, भाई quadratic equation कैसे बना, कहां से बना, वो मेजर, इतना मेजर टॉपिक नहीं है, but yes solution of quadratic equation is the important topic, जिसमें आपकी 2 फॉर्म आती है, by using factorisation method, factorisation method को इलेबोरेट करेंगे, और by using quadratic formula, quadratic formula क्या होता है उसको भी हम आप लोगों को बड़े प्यारे तरीके से बताएंगे। अच्छा, यहीं से फिर आपका जनरेशन किस चीज का होता है, डिस्क्रिमिनेंट का जनरेशन होता है और नेचर ऑफ रूट्स का। यहां से आपका 1 मार्क्स का कंफर्म क्वेश्चन बनता है, मतलब 1 मार्क्स का डेफिनेट क्वेश्चन, मतलब आंख बूझ के आप बोल सकते हो कि यहां से तो आएगा ही आएगा, यहां से तो पूछा ही जाएगा क्वेश्चन, ठीक है, डेफिनेट 1 मार्क्स का क्वेश्चन। और आखिरी टॉपिक क्या है भाई, सिचुएशन बेस्ड प्रॉब्लम, जो कि यहां से आते हैं आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस।
जो कि पांच मार्क्स के होते हैं, जो कि क्या होते हैं, पांच मार्क्स के होते हैं। अब देख लो वेटेज लगा लो कहां से कहां पे है, ठीक है। अब इसका मतलब बिल्कुल भी ये नहीं है कि ये दो टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, भाई फैक्टराइजेशन से भी आता है, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि हर सेट में एक क्वेश्चन यहां से दे दिया जाए, ऐसा हो सकता है एक क्वेश्चन इसका, एक क्वेश्चन इसका दे दिया जाए, ठीक है। तो फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हर एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो आज हम पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं quadratic equation को। तो सबसे पहले quadratic equation पढ़ाने से पहले आपको थोड़ा सा पॉलिनॉमियल्स के बारे में बताएंगे। अच्छा, इससे पहले जब हमने वन शॉट लिया है ना, वन शॉट रिवीजन जब आपको मिला है तो वो पॉलिनॉमियल का ही मिला है, ठीक है। अब वो पॉलिनॉमियल दिया क्यों, पॉलिनॉमियल ही क्यों दिया हमने? क्योंकि जब तक आप पॉलिनॉमियल चैप्टर को नहीं समझेंगे तब तक आप quadratic equation को दिमाग में नहीं बैठा पाएंगे, ठीक है। अब सिंपल सी अगर मैं बात करूं, quadratic equation कुछ ऐसी होती है, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c is equals to zero, and जहां पे ए मतलब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर नहीं होता, बाकी कुछ भी हो सकता है। बाकी आपका ए बी एंड सी ये कोई भी रियल नंबर हो सकता है, बेशक रूट भी हो सकता है, ठीक है। अच्छा, पॉलिनॉमियल्स में क्या पढ़ा था? पॉलिनॉमियल्स में हमने पढ़ा था कि भाई पॉलिनॉमियल्स क्या होते हैं, अच्छे से आपको बता रखा है, एक्सप्लेन कर रखा है। बट जब हमने पॉलिनॉमियल्स पढ़ा था वहां पे डिग्री के बारे में पढ़ा था, और डिग्री के बाद हमने यह पढ़ा था कि जिसकी डिग्री, डिग्री जिसकी टू होती है उसको बोला जाता है क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल। उसको क्या बोला जाता है? Quadratic polynomial. अब ये क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल से quadratic equation बनने का सफर जो है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। अब आप कैसे समझोगे कि भाई ये क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल है, ये quadratic equation है, दोनों की जो फॉर्म है ना वो सेम ही है। मतलब ये ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी, जहां पे a not equals to zero होता है। ये जो ब्लू में लिखा है ये आपका है क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल, जो यहां लिखा है ऊपर की तरफ येलो में वो है आपका quadratic equation. दोनों में डिफरेंस क्या है भाई, ये पॉलिनॉमियल क्यों है, ये इक्वेशन क्यों है? देखो दोनों में जो मेजर डिफरेंस है ना वो पता है किस चीज का है, वो है इक्वल्स टू जीरो का। वो किस चीज का डिफरेंस है? इक्वल्स टू जीरो का। यही सफर है। जब क्वाड्रेटिक पॉलिनॉमियल को हम इज इक्वल्स टू जीरो बोल देते हैं तब क्या बन जाता है, वो quadratic equation बन जाता है। और ऐसे ही पॉलिनॉमियल्स के क्या होते हैं आपके, पॉलिनॉमियल्स के होते हैं जीरोस, इसके क्या होते हैं जीरोस।
ठीक है, बट इक्वेशंस के क्या होते हैं? इसके होते हैं रूट्स। इसके क्या होते हैं? रूट्स। और दो ही रूट होंगे, इसके टू जीरोस होंगे, अल्फा एंड बीटा। याद आया कुछ? अल्फा बीटा के बीच में हमने रिलेशन करवाया था, समझाया था, बताया था क्या होता है, कैसे होता है। और ये स्पेसिफिकली डेफिनेशन हमने बता भी दिया, one type of quadratic polynomial in form equation. Polynomial को इक्वेशन में कब लिखेंगे? जब ये किसके बराबर आ जाएगा? इक्वल्स टू जीरो के बराबर आ जाएगा। भाई एग्जाम में जब आपका वाइवा होगा या टीचर आपसे पूछे कि ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और quadratic equation क्या अंतर क्या है, दोनों में तो क्वाड्रेटिक लग रहा है, क्या डिफरेंस है? भाई ये है मेजर डिफरेंस। ये चीज पढ़नी है, ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये चीज पूछने लायक है, जो कि पूछी भी जाती है वाइवा में आपकी। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन लेके आते हैं आप लोगों के लिए, ताकि आप बता सकें कि कौन सा quadratic equation है, कौन सा नहीं है। इंट्रो से स्टार्ट करेंगे, इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, पहले जो बच्चा नया है, है ना, जिसने नहीं पढ़ा है quadratic equation, वहां से हम उसी बच्चे को पढ़ाते हुए, धक्का मारते हुए, अच्छे से समझाते हुए आगे की तरफ लेके जाएंगे। बिल्कुल चैप्टर को ऐसा बना देंगे कि झकास सारा समझ आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो देखो क्वेश्चन में है check whether the following are quadratic equation की नहीं है। तीन पार्ट्स हैं, तीनों में बोला गया है आपको चेक करना है कि ये quadratic equation है कि नहीं है। किस फॉर्मेट में होनी चाहिए quadratic equation? इस फॉर्म में, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c is equal to zero की फॉर्म में होनी चाहिए। ठीक है, कंडीशन यहां पे एक ही है कि ए जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, बाकी बी जीरो हो जाए कोई गम नहीं, सी जीरो हो जाए कोई गम नहीं, बट ए जीरो नहीं होना चाहिए, ए जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर ए जीरो बन गया तो फिर वो quadratic equation कहां बनी? अगर ए की वैल्यू जीरो हो गई तो वो क्या बन जाएगा? वो बी एक्स प्लस सी बन जाएगा। तो फिर ये क्या बन गया? लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। ये क्या बन जाएगी? लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। ठीक है, इज इक्वल्स टू जीरो। ठीक है, चलो स्टार्ट करें पहले पार्ट से। पहला पार्ट क्या है भाई? X प्लस वन का whole square is equals to two bracket x minus one. ठीक है बच्चों, साइड बाय साइड लाइक जरूर करते रहना क्लास को। ठीक है, लाइक करना मत भूलना, बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। आप लोग क्लास देखते हैं बट हमने देखा है पिछले कुछ वन शॉट्स में आप लोगों के लाइक्स बिल्कुल ज्यादा बहुत कम हो गए हैं। अगर सौ बच्चे देख रहे हैं तो लाइक सिर्फ तीस बच्चे करते हैं, जो कि बड़ा दुख लगता है ऐसे, है ना। चलिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इसको बताना है क्या ये quadratic equation है कि नहीं है। देखो अच्छा, यहां पे इसको सॉल्व करें तो by using by using which identity, a plus b का होल स्क्वायर, ये आप लोगों को पता है भाई बिल्कुल। ये क्या होती थी? ये होती थी ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में Two a b. अच्छा, किसी को भी देख के हम डायरेक्टली नहीं बोल सकते कि ये quadratic equation है कि नहीं है। अच्छा, यहां से हम डायरेक्टली वैसे भी देख के बता सकते हैं, बट फिर भी आपको सॉल्व करके दिखाना है, ठीक है। तो इसको हम कंप्लीटली सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस में वन प्लस में two x is equal to two x minus का सिक्स। इसको दोनों को इस साइड लेके चलेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस का टू एक्स प्लस का वन प्लस का six is equal to zero. तो ये किस फॉर्म में बन जाएगा, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में seven is equal to zero. And ये आपका फॉलो कर रहा है इस पैटर्न को, a x square plus b x plus c is equal to zero को, जहां पे coefficient of x square zero नहीं है, जो कि मेन कंडीशन है। तो यस, पहला वाला जो पार्ट है इज अ quadratic equation, ये quadratic equation है, ये आपकी quadratic equation है, ठीक है, समझ आ गया, मतलब इस तरीके से करना है, ठीक है। सेकेंड पार्ट आपका होमवर्क है, ये आप खुद चेक करके हमें बताएंगे, हम कमेंट्स देखेंगे सभी बच्चों के कि भाई ये क्वेश्चन कितने बच्चों ने किया। लाइव स्ट्रीम में नहीं, ये जब आप सॉल्व कर लोगे तो नॉर्मल जो कमेंट्स होता है उसमें कमेंट करके बताना कि भाई ये quadratic equation है कि नहीं है, ठीक है। सभी के लिए, सभी के लिए होमवर्क है ये, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट। अब नेक्स्ट अगर क्वेश्चन देखें तो कुछ बच्चे होते हैं जो कि सीधा बोल देंगे कि ये नहीं है। इसको बोलेंगे क्यों नहीं है, क्योंकि यहां ना एक्स क्यूब आ रहा है, यहां क्या आ रहा है, एक्स क्यूब आ रहा है। अब भाई एक्स क्यूब आएगा तो वो क्या है, <coughs> आह सॉरी, थोड़ा सा छींक आ गई थी, आह ठीक है। अब यहां क्या बोलेंगे मैक्सिमम बच्चे, कुछ बच्चे बोलते हैं कि भैया देखो ऐसा है, यहां क्यूब है, क्यूब है तो जो quadratic equation होती है उसमें तो मैक्सिमम पावर एक्स स्क्वायर होगी, तो ये तो quadratic equation नहीं है, इसको बोल देंगे नॉट अ quadratic equation और आगे बढ़ जाएंगे। यही गलती करते हो आप लोग, यही मिस्टेक होती है। मिस्टेक क्या होती है कि आप लोग इसको सॉल्व करते नहीं हो और फिर गड़बड़ हो जाती है। गड़बड़ कैसी हो जाती है, देखो ये बनेगा x की power three minus four x square minus का x एंड प्लस का वन, जो कि किसके बराबर है, जो कि किसके बराबर है, x माइनस टू का होल क्यूब। अच्छा, यहां से आपकी आइडेंटिटी लगेगी a माइनस बी का होल क्यूब, जो कि क्या होती है, ये होती है a क्यूब माइनस का b क्यूब माइनस का three a square b plus में थ्री ए बी स्क्वायर, यही होती है। ये सभी ने पढ़ी है भाई, दिख नहीं रहा शायद, यहां नीचे लिख देते हैं इसको प्लस का थ्री ए बी स्क्वायर, ठीक है, यही होती है, क्लियर है। अब यहां पे हम इस आइडेंटिटी को लगाएंगे तो ये क्या बन जाएगी भाई, ये is equal to x cube plus में माइनस में होगा माइनस में एट, सॉल्व करेंगे माइनस का थ्री, ए का स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर इंटू में फोर, इंटू में टू, इंटू में टू, प्लस में थ्री एक्स और माइनस टू की पावर टू। अच्छा, जब इसको कंप्लीटली सॉल्व करेंगे तो यहां से पहले तो अपन को दिख रहा है कि एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट रहा है, ध्यान दिया, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट रहा है। यही चीज हम बता रहे थे कि भाई x cube x cube cut जाएगा, जब सिंपल फॉर्म में बनाएंगे तो ये तो कुछ और ही आएगा, ये क्या आएगा भाई, कुछ और आएगा। तो जब इसको सॉल्व किया तो देखो ये तो बन गया आपका माइनस का फोर एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स प्लस का वन is equal to minus का एट, ये बन जाएगा माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर और ये बन जाएगा फोर ट्वेल्व एक्स। ये क्या बन गया, इस तरीके से बन गया। इन सबको इधर लेके आए तो ये बन जाएगा, इधर आ जाएगा तो ये बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर। भाई माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर है, इधर आएगा तो क्या बन गया, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर, प्लस का सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स स्क्वायर क्या बन जाएगा, प्लस का टू एक्स स्क्वायर, प्लस का ट्वेल्व इधर जाएगा तो क्या बन जाएगा, माइनस का ट्वेल्व और ये बन जाएगा थर्टीन एक्स, माइनस का एट इधर आएगा तो बन जाएगा प्लस का एट प्लस का वन जो कि पॉजिटिव का nine is equal to zero. अब बताओ क्या ये quadratic equation नहीं है? क्या ये quadratic equation आपकी नहीं है? बिल्कुल दिख रही है, सामने दिख रही है आपको कि ये quadratic equation है, एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर को कोफिशिएंट जीरो नहीं है। तो ये क्या है, परफेक्ट quadratic equation जो कि बिल्कुल आपको फॉलो कर रही है किस चीज को, plus c is equal to जी के जीरो के फॉर्मेट को, जहां पे ए जीरो के बराबर आपका नहीं है, इस फॉर्मेट को फॉलो कर रही है। अब इस फॉर्मेट को फॉलो कर रही है तो yes this is a quadratic equation. तो सिर्फ देख के, सिर्फ देख के ही मत बोल देना कि भाई है कि नहीं है। अगर सीधा देख के बोल दोगे तो फिर तो बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है, फिर ज्यादा गड़बड़ हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये था जस्ट इंट्रोडक्शन की भाई quadratic equation कैसी दिखती है, उसकी शक्ल कैसी होती है, फेस कैसा होता है, चेहरा कैसा होता है उसका, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे की तरफ और बढ़ते हैं, ठीक है, आगे की तरफ बढ़ते हैं, वन स्टेप अहेड बढ़ते हैं quadratic equation के ही फॉर्म में, जो कि अब हम क्या बताएंगे, अब आप लोगों को बताएंगे कि किसी भी quadratic equation को कैसे सॉल्व करते हैं by using factorization method. By using which method? Factorization method. तो फैक्टराइजेशन मेथड पहले समझाना पड़ेगा आप लोगों को। देखो ऐसा होता है, जैसा कि आप लोगों को पता है, इक्वेशन ऐसा होगा, plus c is equal to zero होगा, जहां पे ए मतलब coefficient of x square is not equal to zero. अब फैक्टराइजेशन मेथड का पहला स्टेप, यहां पे लिखा पहला, पहला स्टेप ये होता है कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई करा जाता है, मतलब ए इंटू सी किया जाता है, ए इंटू सी किया जाता है। ये पार्ट एंड ये पार्ट मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, कर दिया, बहुत अच्छे। अच्छा, फिर उसके बाद दूसरा स्टेप क्या, अच्छा इसके ऐसे फैक्टर बनाए जाते हैं सेकंड स्टेप में, ए इंटू सी के कुछ ऐसे फैक्टर्स बनाए जाते हैं कि प्लस माइनस करके, प्लस माइनस करके क्या आए भाई, बी आए। प्लस माइनस करके क्या आए कि बी आए, मतलब ए प्लस सी करोगे तो वो तो या तो बी आएगा या माइनस करोगे तो वो बी के बराबर आएगा, ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है। अब यहां पे हम ये नहीं बोल रहे कि ए ही होगा कि सी ही होगा, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। फैक्टर्स अब निकलेंगे तो अगर मैं बोलूं भाई टू और सिक्स है, टू इंटू सिक्स ट्वेल्व होगा, तो थ्री फोर भी आ सकता है। अब थ्री और फोर तो नहीं था, तो यहां पे हमने पहले लिख रहे थे ए प्लस माइनस सी, लेकिन कुछ बच्चे गलत इंटरप्रेट कर लेंगे और यहां बी की जगह लिखेंगे ए प्लस माइनस सी ही लिख देंगे, तो फिर वो चीज ना हो इसलिए हमने हटा दिया। फैक्टर्स बनाएंगे, देखो ए इंटू सी, इसके फैक्टर बनाएंगे। फैक्टर कुछ ऐसे होने चाहिए कि प्लस या फिर उनको माइनस करने पे क्या बने, बी बने, वो क्या बने, बी बने। अब इसको थोड़ा सा इलाबोरेट फॉर्म में जब एग्जाम्पल एक क्वेश्चन करवाएंगे तब आपको और अच्छे तरीके से पता लगेगा, ठीक है। फैक्टराइजेशन मेथड कुछ ऐसा होता है। अब क्वेश्चंस लेके आए हैं इसके हम तीन पार्ट, जिसमें से दो हम करवाएंगे, एक आपका है, ठीक है। तीन हम करवाएंगे, दो, अच्छा सॉरी दो हम करवाएंगे, दो उंगली भी दो करी थी बट मुंह से तीन निकल गया। तीन क्वेश्चन है जिसमें से दो हमारे, एक आपका। अब आप देख लो इसमें से कौन सा आपको लग रहा है, ठीक है, जिसमें से हमें लगता है कि थर्ड पार्ट आपको खुद करना चाहिए। थर्ड पार्ट है आपका होमवर्क, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट पार्ट आपको नहीं दे सकते क्योंकि इसमें रूट है। सेकंड पार्ट में ये वन बाय एट है, तो शायद आप कंफ्यूज हो जाओ, शायद वाला केस है, वैसे कुछ बच्चे कर भी लेंगे, ठीक है, शायद आप कंफ्यूज हो जाओ, तो इसलिए सेकंड पार्ट भी नहीं करवा रहे आपसे। कौन सा करवा रहे हैं, पहला एंड सेकंड। थर्ड आपका होमवर्क है, थर्ड वाला क्वेश्चन आपका होमवर्क है। तो जैसा कि हमने अभी अभी समझाया कि क्या करना है भाई, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो कि क्या है रूट टू, इनटू में कांस्टेंट टर्म जो कि क्या है फाइव रूट टू, इनको मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करके क्या बनेगा भाई, टेन बनेगा। अब इस टेन का क्या करना है, इसके फैक्टर बनाने हैं। फैक्टर बनाएंगे तो फैक्टर क्या क्या बनेंगे भाई, वन इंटू टेन बन सकता है, टू इंटू फाइव बन सकता है, फाइव इंटू टू एक ही बात है, वन इंटू टेन, मतलब दो फैक्टर्स बन सकते हैं। अब इन दो फैक्टर्स में से कौन सा लेना है कि प्लस माइनस करके क्या आए, सेवन आए, प्लस माइनस करके क्या आए, सेवन आए। तो प्लस माइनस करके सेवन तो ये आएगा नाइन, इलेवन आएगा, या तो या तो सेवन आएगा या तो थ्री आएगा, सेवन आ गया। तो इसका मतलब सेवन एक्स की जगह क्या पुट किया जाएगा, ये जो सेवन एक्स है इसकी जगह क्या पुट किया जाएगा, two x plus five x. किस तरीके से, ऐसे देखो, रूट का टू एक्स स्क्वायर, बाकी क्या पुट किया है, ये पुट किया है हमने प्लस में टू एक्स प्लस में फाइव एक्स, ठीक है, फिर उसके बाद प्लस में फाइव रूट का two is equal to zero.
इतना समझ आया भाई? क्या किया, सेवन एक्स की जगह इनको फैक्टर्स बना के फाइव और टू, फाइव इंटू टू टेन होता है, टेन ही आ रहा है ए और सी को मल्टीप्लाई करने के बाद, और ये क्या आ गया, फाइव और टू आ गया। अच्छा ठीक है, अब यहां से कॉमन ले लो भाई, क्या कॉमन आ रहा है, रूट टू कॉमन आ रहा है और एक्स कॉमन आ रहा है। अंदर की तरफ क्या बचेगा, अंदर की तरफ बचेगा एक्स, अंदर की तरफ क्या बचेगा, bracket x plus root two, यहां से प्लस फाइव कॉमन आ रहा है, अंदर की तरफ बचेगा x plus root two is equals to zero. तो अब इसके सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा x प्लस का रूट टू इंटू में रूट का टू एक्स प्लस में फाइव is equals to zero. तो ये बाय यूजिंग फैक्टराइजेशन मेथड हमने क्या किया है, अभी सिर्फ फैक्टर बनाए हैं, वैल्यू नहीं निकाली है। क्या बोला है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में बोला है रूट निकालो, रूट अभी नहीं निकाले हैं। रूट कैसे निकलते हैं, जब ये जीरो के बराबर हो जाएंगे, मतलब x की वैल्यू क्या आएगी, मतलब x की वैल्यू क्या आएगी, ठीक है। अभी सिर्फ हमने क्या किया है, सिर्फ फैक्टराइजेशन करा है, यहां क्वेश्चन अभी खत्म नहीं हुआ है। अब इसके बाद क्या करोगे भाई, इसके बाद सिंपल सा काम है, इसको जीरो के बराबर पुट करेंगे, मतलब x प्लस रूट टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। x की वैल्यू क्या हो जाएगी, वो माइनस का रूट टू हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी, माइनस का रूट टू। सिमिलरली रूट का टू एक्स प्लस का फाइव वो क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां से x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का फाइव बाय रूट टू। तो ये दो जो आए हैं माइनस का रूट टू एंड माइनस का फाइव बाय रूट टू, ये जीरोस हैं। किसके, सॉरी ये है रूट्स, जीरोस पॉलिनोमियल के होते हैं, रूट्स quadratic equation से होते हैं। ये है आपके रूट्स, कौन कौन से, पहला है माइनस का रूट टू और जो दूसरा है, दूसरा क्या है, दूसरा है माइनस का फाइव बाय रूट टू। ये शायद विजिबल होगा आपको, माइनस टू एंड सेकंड है माइनस का five by root two, minus का फाइव बाय रूट टू। क्लियर है अच्छे से? ये था फर्स्ट पार्ट, थोड़ा सा ठीक ठाक था, अच्छा था, आया। ओके नेक्स्ट, अच्छा चलो देख लो, देख लो, देख लो ध्यान से, ध्यान से, ठीक है हम हट गए, जिसको देखना है ध्यान से, आराम से, सब्र करो, ठीक है। ये है quadratic equation, quadratic equation चल रहा है आपका। Quadratic equation में हमने इंट्रोडक्शन करवा दिया है, quadratic equation होती क्या है वो बता दिया है। उसके बाद क्या बताया है भाई, फैक्टराइजेशन मेथड से क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे हैं, ठीक है। एक पार्ट ये रहा और इसका भाई बंधु दूसरा ये रहा, इसका भाई बंधु क्या है, ये रहा आपके सामने। अब ये ना कांस्टेंट टर्म में एट गिवन है, वन बाय एट, ये ना बड़ी दिक्कत दे रहा है, तो कोई बात नहीं, दिक्कत दे रहा है तो इस दिक्कत को थोड़ा सा रिमूव करते हैं। तो जब रिमूव करेंगे तो ये कुछ ऐसा नहीं बोल सकते कि भाई पूरे पे एलसीएम लगा दो, पूरे पे लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का वन is equal to zero. क्या किया, इसका मतलब क्या है, वन बाय एट, पूरा एलसीएम ले लिया, यहां वन किया, यहां वन किया, पूरे पे एलसीएम लेके एट डिनोमिनेटर में गया, एट उधर साइड चला गया, राइट हैंड साइड चला गया, राइट हैंड साइड चला जाएगा तो क्या हो जाएगा भाई, खत्म हो जाएगा eight, zero into eight, zero into eight क्या हो जाएगा भाई, वो जीरो हो जाएगा। तो मतलब ये चीज बनी हमारी। इसका फैक्टर बनाना है, किसके फैक्टर बनाने हैं, सिक्सटीन एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का वन is equal to zero. ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने से पहले पहला मेथड क्या होता है भाई, सिंपल सी बात है, सिक्सटीन एंड वन के फैक्टर्स बनाएंगे, मतलब वन इंटू सिक्सटीन। अब उसने सिक्सटीन ही आना है, बट आना क्या चाहिए, माइनस का एट आना चाहिए। और मल्टीप्लाई करने पे देखो दो चीज, एक और चीज इंपॉर्टेंट बता दी यहां पे, सिक्सटीन इंटू वन, सिक्सटीन पॉजिटिव का वन पॉजिटिव का, सिक्सटीन पॉजिटिव का वन पॉजिटिव का, पॉजिटिव सिक्सटीन आ रहा है। ठीक है, और जब प्लस माइनस करके माइनस आना चाहिए। अब दोनों पॉजिटिव है, पॉजिटिव आ रहा है तो माइनस करके दोनों के दोनों क्या होने चाहिए, नेगेटिव होने चाहिए। मतलब जो दो फैक्टर्स बनेंगे वो दोनों के दोनों क्या होने वाले हैं, नेगेटिव होने वाले हैं। ठीक है, अब प्लस माइनस करके क्या आना चाहिए भाई, एट आना चाहिए। सिक्सटीन के फैक्टर बनाओ तो सबसे पहले क्या बनेगा भाई, वन इंटू सिक्सटीन, ठीक है, आगे टू इंटू एट, आगे फोर इंटू फोर, आगे भाई अगला एट इंटू टू होगा, फिर सिक्सटीन इंटू वन ही होगा, तीन ही बनेंगे। अब यहां से देखा जाए कि भाई एट कहां आ रहा है, तो फोर इंटू फोर में एट आता है। तो मतलब हमें क्या पता लग गया, हमें पता लग गया कि ये माइनस एट की वैल्यू क्या है, ये कुछ ऐसा है सिक्सटीन एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स माइनस का फोर एक्स प्लस का वन इज इक्वल टू जीरो। आया समझ? ये समझ आया? देखो क्या किया, देखो पहले तो लॉजिक समझेंगे, लॉजिक समझेंगे इसके पीछे। देखो मैक्सिमम क्या होता है, सीधा आंसर कर देते हैं, डिटेल में नहीं बताते हैं, बट यहां थोड़ा सा डिटेलिंग की जरूरत है। यहां माइनस का फोर माइनस का फोर क्यों लिखा है, क्योंकि अगर हम माइनस का फोर इंटू माइनस का फोर करते हैं तो वो पॉजिटिव का सिक्सटीन ही बनता है। मल्टीप्लाई करके क्या बनना चाहिए, पॉजिटिव का सिक्सटीन। बट प्लस माइनस करके जब दो फैक्टर्स आएंगे उनको सॉल्व करके प्लस माइनस करके क्या आना चाहिए, वो माइनस का एट आना चाहिए। अब माइनस का एट सिर्फ प्लस करेंगे या सिर्फ माइनस करेंगे तब तो नहीं बनेगी बात।
देख लो, या तो जीरो बनेगा, प्लस करेंगे तो एट बनेगा पॉजिटिव का, बट माइनस करेंगे तो जीरो बन जाएगा, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। मतलब दोनों के दोनों क्या होंगे, नेगेटिव के होंगे, और दोनों को जब मल्टीप्लाई किया जाएगा तो वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव का सिक्सटीन बन जाएगा, जो कि वैलिड है यहां इस केस में, ठीक है। तो इसीलिए माइनस एट एक्स को माइनस का फोर एक्स माइनस का फोर एक्स किया। अब यहां से हम कॉमन आउट ले सकते हैं चीजें, हाँ जी आसानी से ले सकते हैं। फोर एक्स बाहर आ गया, अंदर की तरफ क्या बचेगा, फोर एक्स माइनस का वन। सिमिलरली यहां से माइनस वन बाहर आ गया, अंदर बचा फोर एक्स माइनस का वन is equal to zero. अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये क्या बन गया भाई, ये बन गया फोर एक्स माइनस का वन इंटू में फोर एक्स माइनस का one by using factorisation method. ये क्या है, सिर्फ फैक्टर बने हैं, रूट्स अभी नहीं निकला है। रूट्स कैसे निकालोगे भाई, फोर एक्स माइनस का one is equal to zero, x की वैल्यू कितनी आ गई वन बाय फोर। अच्छा सेकंड भी अगर आप ध्यान से देखो तो वो भी सेम ही है, मतलब यहां से भी एक्स की वैल्यू कितनी आएगी वन बाय फोर, मतलब इसके रूट्स क्या है एक बटा चार, एक बटा चार। इसके रूट्स क्या है, roots are one by four comma one by four, ठीक है। कैसे हुआ, four x minus one is equal to zero, one उस साइड गया, four x is equal to one, और फिर एक्स की वैल्यू निकालनी है तो वो क्या हो जाएगा वन बाय फोर। एक्स की वैल्यू क्या आ गई वन बाय फोर। क्लियर हुआ, समझ आया? लो देख लो ध्यान से कैसे किया है, शाबाश, बहुत अच्छे बच्चे, लाइक करते चलना, ठीक है। हम्म, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं। जो बच्चा नया आया है उसके लिए स्पेशली बच्चों याद रखना, quadratic equation का वन शॉट हम लेके आए हैं, बेसिक से लेके टॉप लेवल तक पहुंचाएंगे। टॉप लेवल के कुछ क्वेश्चंस हैं। अब आप कुछ बच्चे बोलते होंगे कि सारे क्वेश्चंस आप ही करते हैं, तो दो क्वेश्चंस हम ऐसे लेके आए हैं जो आपके लिए लेके आए हैं स्पेशली, ठीक है। तो वो भी सॉल्व हिंट दे देंगे, सॉल्व आप लोग कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट, अच्छा ये क्वेश्चन होमवर्क के तौर पे हमने स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि एक आपको होमवर्क तो मिलेगा मिलेगा, ठीक है। ये आपका है होमवर्क, देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं। तो ये जो था अब तक बताया था, ये क्या बताया है कि भाई quadratic equation को फैक्टराइजेशन से हम कैसे सॉल्व करते हैं बाय यूजिंग फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है। अब एक वर्ड प्रॉब्लम, अब क्या है, एक वर्ड प्रॉब्लम है जो कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। इसके लिए आपको मिलता है एक मिनट का टाइम। सिर्फ सिर्फ हमें इतना बता दो, हम कमेंट्स बच्चे ऐसा मत सोचना कि हम कमेंट्स नहीं देख रहे, हम देख रहे हैं, ठीक है। सिर्फ इस क्वेश्चन में आप इतना बताओ कि इक्वेशन क्या बनेगी। बुक का क्वेश्चन है बल्कि, ठीक है, ज्यादा हैवी क्वेश्चंस नहीं पूछ रहे हैं, सिर्फ सीधे बुक से लेके आए हैं, ठीक है। चलिए अब बताइए, देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर देते हैं, कितने बच्चे पूरा करेक्ट आंसर देते हैं इसका। सिर्फ इक्वेशन चाहिए हमें, आंसर नहीं चाहिए, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इक्वेशन चाहिए, मतलब क्या इक्वेशन बनेगी, ठीक है। What will be the equation for this particular question. सिर्फ पैंतीस सेकंड का टाइम बचा है आपके पास, ठीक है। शाबाश, बहुत अच्छे, वेट करेंगे। देखो क्वेश्चन क्या है, एक कॉटेज इंडस्ट्री है जो कि क्या करता है, certain amount of pottery articles बनाता है एक दिन के अंदर, ठीक है। इट वाज ऑब्जर्व्ड, एक चीज देखी ये गई है कि the cost of the production of each article was 3 more than the twice of the number of articles. Okay, अच्छा चलो ठीक है, टाइम भी समाप्त होने ही वाला है, 3 सेकंड का टाइम, 2 1, टाइम समाप्त। घंटी भी बज गई है, घंटी भी बज गई है, ठीक है। चलो जिसने किया है बहुत अच्छे, वेरी गुड। बट जिसको नहीं समझ आया, थोड़ा सा डाउट हो गया कैसे किया, या किसी ने कुछ ऐसा भी बच्चे होंगे जिन्होंने कॉपी करके पेस्ट कर दिया होगा, ठीक है, उनके लिए भी देख लो कैसे किया है, कोई बात नहीं, हम ये नहीं बोल रहे कि आपने किया है, है ना, ऐसा मत समझना कि आपने किया है, बट देख लो कैसे करेंगे। तो ये क्या है, <clears throat> आ, बोला क्या गया है कि भाई हाँ कॉटेज इंडस्ट्री है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे थे अपन लोग, cost of production of each article, हर एक आर्टिकल का वो क्या है रुपीस के अंदर 3 more than the twice the number article produced, ठीक है। तो हमने बोला कि भाई number of article produced, number of article produced वो क्या है भाई, वो एक्स है। कितने आर्टिकल प्रोड्यूस हुए, एक्स आर्टिकल प्रोड्यूस हुए। Find the number of article produce, हमें क्या करना है, आर्टिकल कितने आर्टिकल प्रोड्यूस हुए हैं और कॉस्ट क्या है हर एक की। आर्टिकल निकाल दिया। अब चलो कॉस्ट की बात करते हैं, cost of that article, cost of article वो क्या है वो भी देख लेते हैं। तो क्वेश्चन में ही बोला है कि अगर आर्टिकल एक्स है तो उसकी कॉस्ट कितनी है, 3 more than the twice the number article produce, 3 more than twice the article, twice the article मतलब टू एक्स, ट्वाइस का भी 3 से ज्यादा, ट्वाइस का भी 3 से ज्यादा, मतलब टू एक्स प्लस में 3, क्या है टू एक्स प्लस में 3। आर्टिकल अगर एक्स है तो उसकी कॉस्ट कितनी है टू एक्स प्लस थ्री, मतलब अगर हमें टॉफी खरीदनी है 5, एक टॉफी की कॉस्ट कितनी है 1 रुपए, चलो 2 रुपए, 2 रुपए, तो टोटल कॉस्ट कितनी बनेगी 5 टॉफियों की, फाइव इंटू टू दस रुपए, ठीक है। तो ऐसे ही यहां पे भी टोटल कॉस्ट कितनी बनेगी, टोटल कॉस्ट क्या बन जाएगी, टोटल कॉस्ट वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी भाई नंबर ऑफ आर्टिकल्स जो कि कितने हैं भाई एक्स है, कितने हैं एक्स है, इनटू में कॉस्ट ऑफ एक आर्टिकल वो कितना है टू एक्स प्लस थ्री, ये कॉस्ट हो जाएगी टोटल। बट क्वेश्चन में ही हमें बोला गया है the total cost of production on that day was 90 rupees, मतलब ये बोला गया है ये जो टोटल कॉस्ट है ना ये एक्चुअल में 90 के बराबर है। ये किसके बराबर है उस पर्टिकुलर डे पे कितने किसके बराबर है 90 के बराबर है। तो अगर इसको सॉल्व करो ये बन गया आपकी quadratic equation, मतलब ये बन गया टू एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स माइनस का 90 इज इक्वल टू जीरो। ये बन गई आपकी quadratic equation. ये क्या बन गई? ये बन गई आपकी quadratic equation. अब हमने सिर्फ फैक्टराइजेशन मेथड पढ़ा है तो फैक्टराइजेशन मेथड से ही इसको सॉल्व करेंगे। तो सॉल्व करने का फैक्टराइजेशन मेथड का पहला रूल क्या होता था कि भाई कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म को मल्टीप्लाई कीजिए। मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, टू इंटू में माइनस का 90, तो ये माइनस का तो ये हो गया 180, 180 नेगेटिव का, 180 किसका हो गया भाई, नेगेटिव का हो गया। ठीक है, फैक्टर बनाने हैं 180 के, बट क्या होना चाहिए भाई, पॉजिटिव का 3 आना चाहिए। क्या आना चाहिए, पॉजिटिव का 3। माइनस का 180 है, माइनस का क्या है 180। तो चलो आओ फैक्टर बनाते हैं, और अगर 3 आना है तो कैसे बनाएंगे, आ, चलो देख ही लेते हैं। ठीक है, तो ये बनेगा हमारा, पहले तो हम स्टार्ट करेंगे 10 इंटू एटीन या माइनस का 10 इंटू एटीन। अब इनको प्लस माइनस करने पे 8 आ रहा है, ठीक है, या 28। भाई एक साइन तो माइनस एक पे तो लगेगा, एक पे तो लगेगा, मतलब ये पॉजिटिव का 8 आ रहा है, तो ये वाला केस तो नहीं बनेगा। अच्छा एक और बन सकता है 20 एंड 9, वो भी नहीं बनेगा, तो इसको हम बोलते हैं 2 इंटू फाइव इंटू में 3 इंटू थ्री इंटू टू। तो ये है कंप्लीट तरीके से। अच्छा यहां थोड़ा सा आप दिमाग लगाया जाएगा और फिर कारस्तानी की जाएंगी सॉल्व करने के लिए। तो देखना ये है आ, थ्री थ्री और फाइव नाइन नहीं बनेगा, ये बनेगा फाइव। अच्छा मतलब टेन का तो नहीं ले सकते, तो टू फाइव के साथ तो नहीं आएगा, ये बनेगा फिफ्टीन और ये बनेगा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व और फिफ्टीन को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, वन एटी आएगा। और अगर हम माइनस का फिफ्टीन, माइनस का फिफ्टीन इंटू में पॉजिटिव का ट्वेल्व करेंगे तो तब माइनस का वन ट्वेंटी आएगा। और जब इन दोनों को ऐड करेंगे, माइनस का फिफ्टीन प्लस का ट्वेल्व करेंगे तो क्या बनेगा, तब बनेगा पॉजिटिव। अच्छा तो ये बनेगा पॉजिटिव और ये बन जाएगा नेगेटिव, हो गया क्लियर। मतलब, मतलब कि ये इसकी जगह क्या रखा गया है, पॉजिटिव का फिफ्टीन एक्स, इसकी जगह क्या रखा गया है यहां देखते हैं, पॉजिटिव का फिफ्टीन एक्स एंड माइनस का ट्वेल्व एक्स, ताकि ये क्या बने भाई, पॉजिटिव का थ्री बने। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, माइनस का एटीन ही आएगा, माइनस का एटीन ही आएगा। ठीक है, सबसे इजी तरीका होता है प्राइम फैक्टराइजेशन, सीधा निकल आता है। ठीक है, देखो कैसे समझे हमने, देखो इसके हमने बना लिए टेन इंटू एटीन, तो सिंपल से पता लग रहा था टेन इंटू एटीन का। अच्छा चलो फिर हमें नहीं समझ आया, फिर हमने क्या कर लिया भाई, फैक्टर्स खोल दिए, फैक्टर्स खोल दिए तो हमारे पास ये आया। अच्छा बन क्या रहा था, थ्री बन रहा था, तो मतलब थ्री बन रहा था तो थ्री तो टेन अगर होगा, टू इंटू फाइव तो साथ नहीं हो सकता, मतलब दो और पांच एक साथ नहीं हो सकता, तो इन दोनों को कर दिया सेपरेट। तो फाइव को पहला ही अटेम्प्ट किया थ्री से मल्टीप्लाई करने पे कितना बना फिफ्टीन, और टू इंटू थ्री इंटू थ्री करा तो क्या बन गया ट्वेल्व, तो सीधा आंसर आ गया फिफ्टीन और ट्वेल्व। बट पॉजिटिव का थ्री होने के कारण फिफ्टीन क्या हो जाएगा, पॉजिटिव का होगा, पॉजिटिव का फिफ्टीन एक्स होगा, और फिर एक नेगेटिव साइन तो बच रहा था, बाकी नेगेटिव साइन ट्वेल्व पे लग जाएगा। तो ये आया समझ में, ये समझ आया आप लोगों को, ठीक है। अब आगे बात करते हैं। अब ये चीज बन जाएगी आपकी टू एक्स स्क्वायर पॉजिटिव में एंड नेगेटिव में ninety is equal to zero. Factorisation कर लेंगे, फैक्टराइजेशन करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, यहां से आपका सिर्फ और सिर्फ x बाहर आ रहा है, अंदर की तरफ बचेगा टू एक्स प्लस का फिफ्टीन, और यहां से माइनस का क्या कॉमन आ रहा है सिक्स, माइनस का सिक्स कॉमन आ रहा है, अंदर क्या बचेगा टू एक्स प्लस में fifteen is equal to zero. तो यहां से जो फैक्टर बनेंगे वो बनेंगे x माइनस सिक्स इंटू में टू एक्स प्लस का फिफ्टीन is equal to zero. अब x की वैल्यू निकालनी है, एक बार ये पार्ट जीरो, एक बार ये पार्ट जीरो। अगर ये जीरो होगा तो x की वैल्यू आएगी सिक्स, और अगर ये जीरो होगा तो x की वैल्यू आएगी fifteen by two but negative का, फिफ्टीन बाई टू बट वो भी नेगेटिव का, फिफ्टीन बाई टू बट वो भी किस चीज का होगा, नेगेटिव का होगा। बट एक मिनट, x क्या है, अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया हो तो x क्या है, x है नंबर ऑफ आर्टिकल्स। तो नंबर ऑफ आर्टिकल्स नेगेटिव में मतलब सोचो कि आप टॉफी ले रहे हो या पेंसिल ले रहे हो किसी दुकान से, और वो दुकानदार आपको पेंसिल क्या दे रहा है, पहले तो आधी पेंसिल दे रहा है, फिफ्टीन बाई टू का मतलब क्या है, साढ़े सात, सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है, मतलब सात पेंसिल पूरी दी और एक आधी तोड़ के दे दी। क्या कोई दुकानदार ऐसा करता है? चलो करता होगा, बाय चांस कोई एक दुकानदार ऐसा है, ठीक है, करता है। बट नेगेटिव में पेंसिल क्या होती है, ये नेगेटिव में पेंसिल क्या होता है, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, मतलब नेगेटिव में पेंसिल तो पॉसिबल ही नहीं है, हो ही नहीं सकता। तो एक्चुअल आंसर क्या होगा भाई, एक्चुअल आंसर होगा नंबर ऑफ आर्टिकल्स कितने हैं, नंबर ऑफ आर्टिकल्स आपके सिक्स, एक्स की वैल्यू हो जाएगी सिक्स, और एक्स क्या है, number of articles, number of articles कितने हैं, सिक्स हैं। चलो ये तो नंबर ऑफ आर्टिकल्स, क्वेश्चन में ये भी बोला था कि नंबर ऑफ आर्टिकल्स तो निकालना है, नंबर ऑफ आर्टिकल्स तो निकालना है, कॉस्ट भी निकालनी है। कॉस्ट क्या है, टू एक्स प्लस थ्री, कॉस्ट क्या है, टू एक्स प्लस थ्री। तो कॉस्ट अगर बने तो कॉस्ट क्या बन जाएगी, कॉस्ट बन जाएगी टू एक्स प्लस में थ्री, तो ये बन जाएगा टू इंटू सिक्स प्लस में थ्री, जो कि आपके पास आ जाएगी ट्वेल्व प्लस थ्री, जो कि बन जाएगी फिफ्टीन रुपीज। कितनी बन जाएगी, फिफ्टीन रुपीज। मतलब एक आर्टिकल की कॉस्ट कितनी है, पंद्रह रुपए है, और टोटल आर्टिकल कितने हैं, वो है सिक्स।
ठीक है, ये आपको फाइंड करना था, ये रहा आपका क्वेश्चन। इस तरीके से आप पेपर में भी करेंगे, ठीक है। देख लो ध्यान से कैसे है। सबसे पहले बताना है एग्जामिनर को कि आपने क्या एक्स माना है। आपने माना है जो आर्टिकल्स है वो कितने प्रोड्यूस है, number of articles are X. फिर कॉस्ट को बताना है, कॉस्ट कितनी मानी आपने। फिर टोटल कॉस्ट क्या आएगी समझाना है। यहां पे हमने सीधा डायरेक्ट लिख दिया, बट आप लोग एग्जाम्पल के तौर पे समझा सकते हो कि कॉस्ट, टोटल आर्टिकल की कॉस्ट कैसे बनती है। वो बनती है number of articles into cost of one article, ठीक है। फिर उसके बाद quadratic equation बनी, quadratic equation बनी तो यहां से हमने इसको नेग्लेक्ट क्यों कर दिया, क्योंकि आर्टिकल नेगेटिव में हो सकता है क्या, हो ही नहीं सकता, तो नेगेटिव में नहीं हो सकता, तो ये हो गया रिजेक्ट। ये रिजेक्ट हो गया तो बचा क्या, सिक्स बचा, ये है नंबर ऑफ आर्टिकल्स, तो कॉस्ट कितनी होगी, कॉस्ट होगी पंद्रह, ठीक है। क्लियर है फंडा अच्छे से, बढ़िया तरीके से, कोई डाउट, किसी को कोई डाउट तो नहीं रहा इसमें? चलो अब बढ़ते हैं फैक्टराइजेशन मेथड के बाद से क्वाड्रेटिक फॉर्मूला पे। अब बढ़ते हैं क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। अब ये क्वाड्रेटिक फॉर्मूला होता क्या है, देखो ऐसा होता है, जो हमारी quadratic equation होती है, जो कि जगत जाहिर है अब तो, ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में c is equal to zero. एक तो फैक्टराइजेशन मेथड हम लोगों ने पढ़ा है, वो तो है इसको सॉल्व करने के लिए, इसको सॉल्व करने के लिए मतलब x की वैल्यू फाइंड करने के लिए, रूट्स फाइंड करने के लिए, वो तो है फैक्टराइजेशन मेथड तो है, ठीक है। अब कुछ बच्चे होते हैं जो फैक्टर्स नहीं बना पाते हैं, या फिर कुछ ऐसे होते हैं क्वेश्चंस जिनके हम फैक्टर्स बनाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे केस में क्या करते हैं, ऐसे केस में डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, और वो डायरेक्ट फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जो कि होता है x will be equals to minus का b plus minus square root of b का स्क्वायर माइनस में four into A C divided by two A. ये होता है। देख लो ध्यान से, देख लो ध्यान से, देख लो, ठीक है। ये आपका होता है quadratic formula, x is equal to minus का b plus minus square root of b square minus का फोर ए सी, ठीक है। अब यहां पे मेरे ख्याल से ये तो बताने की शायद जरूरत नहीं है कि b क्या है, a क्या है, c क्या है, ठीक है। A is the coefficient of x square, ठीक है, and b is the coefficient of x, c is the constant term. C क्या है आपकी, c है कांस्टेंट टर्म, ठीक है। अब c अगर कांस्टेंट टर्म है तो ये क्या हो जाएगा, यहां से देखो a पता लग गया, b पता लग गया, c पता लग गया, सारी चीजें पता लग गई, ठीक है, फॉर्मूला भी पता लग गया, ठीक है। तो क्या अब यहां पे ये जो भाई साहब होते हैं, ये ये वाले B square minus four A C वाले, ये भाई साहब बोलते हैं, ये भाई साहब क्या बोलते हैं, ये भाई साहब बोलते हैं हमारे कि मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा कि रूट क्या होगा, नेगेटिव होगा कि पॉजिटिव होगा, रूट पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। अब ये भाई साहब बताते हैं। अब कैसे बताएंगे, एक सर आए हमारे टिफन टाफन लेके चले गए, ठीक है, चलिए चलिए ओके आ जाइए, वापस आ जाइए, ठीक है ओके। देखो B square minus four A C यही बताता है। अच्छा ये इसको हम बोलते हैं B square minus four A C को बोलते हैं डी, क्या बोलते हैं, कैपिटल डी, डिस्क्रिमिनेंट। इसको क्या बोला जाता है, ध्यान से सुनना, डिस्क्रिमिनेंट। अब ये जो डिस्क्रिमिनेंट होता है ना, ये डिसाइड करता है आपका रूट्स के बारे में, रूट्स भी नेचर ऑफ रूट्स के बारे में। किसके बारे में, नेचर ऑफ रूट्स के बारे में, जिसकी होती है तीन कंडीशंस। जिसकी क्या होती है, तीन कंडीशंस होती हैं। क्या क्या होती हैं कि डी या तो जीरो के बराबर होगा, डी या तो जीरो से बड़ा होगा, डी या तो जीरो से छोटा होगा। तीन कंडीशंस होती हैं और इन तीन कंडीशन से आपको पता लगता है नेचर ऑफ रूट्स, रूट का नेचर क्या होगा। अब नेचर रूट का, रूट का भी नेचर होता है क्या? हाँ जी बिल्कुल होता है। रूट का नेचर क्या होगा, क्या हो सकता है रूट का नेचर? या तो वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, दो ही होगा, जीरो भी तो हो सकता है, इक्वल भी हो सकता है। तो तीन नेचर होते हैं और वो क्या होते हैं, कैसे डिसाइड होते हैं, वो इसी तरीके से डिसाइड होते हैं कि डी अगर जीरो के बराबर है, मतलब अगर बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी जीरो के बराबर है, मतलब जो बी स्क्वायर है वो किसके बराबर है, फोर ए सी के बराबर है। तो जो रूट होगा हमारा, जो रूट होगा वो क्या होगा, पहले तो टू रूट्स होंगे, टू रूट्स होंगे और दोनों के दोनों इक्वल होंगे, ठीक है, दो रूट्स होंगे और इक्वल रूट्स होंगे। कब? जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर है। यह है आपका फर्स्ट। अब बात करते हैं दूसरे की। अब दूसरा, दूसरा कब होता है, जब d आपका ग्रेटर देन जीरो होगा। D अगर ग्रेटर देन जीरो होगा तो वो केस क्या होता है, वो होता है कि बी स्क्वायर माइनस का four A C is greater than zero, मतलब वो होता है कि जो बी स्क्वायर होगा वो हमेशा फोर ए सी से बड़ा होगा। वो क्या होगा, बी स्क्वायर हमेशा फोर ए सी से क्या होगा, बड़ा होगा। अब इस केस में क्या होता है, इस केस में होता है दो रूट्स तो होंगे, टू रूट्स तो होंगे भाई, टू रूट्स तो हर जगह होंगे, ठीक है, बट टू डिस्क्रिमिनेंट रूट्स होंगे। डिस्क्रिमिनेंट मतलब डिफरेंट, दोनों के दोनों अलग होंगे, दोनों के दोनों क्या होंगे, डिफरेंट रूट्स होंगे। इक्वल्स टू जीरो में या b square b square is equals to four A C में इक्वल रूट्स होंगे, टू इक्वल रूट्स होंगे, मतलब अगर एक बी है तो दूसरा भी बी ही होगा, अगर एक फोर है तो दूसरा भी फोर ही होगा। ठीक है, सेकंड वाला केस क्या होता है भाई, discriminant is is greater than zero, greater than zero होगा तो क्या होगा, दो रूट्स तो होंगे बट दोनों के दोनों अलग होंगे, दोनों के दोनों क्या होंगे, अलग होंगे। एक अगर वन बाई टू है तो दूसरा वन बाई थ्री होगा, one by five, one by six कुछ भी हो सकता है, बट वन बाई टू नहीं होगा। ठीक है, दो। अच्छा, तीसरा एक और होता है जो कि क्या होता है, जब डिस्क्रिमिनेंट, थर्ड, जब डिस्क्रिमिनेंट इज छोटा देन जीरो, छोटा देन जीरो मतलब स्मॉलर देन जीरो, मतलब बी स्क्वायर फोर ए सी से छोटा है। बी स्क्वायर क्या है, फोर ए सी से छोटा है। इसमें इमेजिनरी रूट्स होते हैं, मतलब no real roots, no real roots, कोई रियल रूट्स नहीं होगा। ठीक है, कोई भी रियल रूट्स नहीं होगा, मतलब डिस्क्रिमिनेंट जो होगा अगर जीरो से छोटा, मतलब नेगेटिव के केस में चला गया है, तो वो क्या हो जाएगा, नो रियल रूट्स का केस होगा। अच्छा, ये आपके सिलेबस में नो रूट्स वाला कॉन्सेप्ट है, बट रूट्स निकालना शायद नहीं है, ये कट चुका है। ठीक है, तो ये तीन चीजें आपको याद रखनी है जो कि इंपॉर्टेंट है। सीधी भाषा में बताएं तो ये चीज है। ठीक है, जहां पे होता क्या क्या है भाई, ये होता है two equal roots, two equal, two real equal roots, two real equal roots. ठीक है, अच्छा सेकंड क्या है, two discriminant, two different roots, two real different roots, two real, ठीक है, और इसमें क्या होगा, non real roots, non real roots. ठीक है, दो अलग अलग रूट्स, इसमें और इसमें कोई भी, अच्छा अलग अलग तो होंगे बट वो रियल नहीं होंगे, इमेजिनरी होंगे। इमेजिनरी का मतलब आयोटा की फॉर्म, आयोटा मतलब जब आपका रूट के अंदर नेगेटिव टर्म आ जाए तो उसको बोलते हैं इमेजिनरी पार्ट। ठीक है, ये फटाफट देख लीजिए, काम की चीज है। यहां से हम फिर इस नेचर ऑफ रूट्स पे हम क्वेश्चंस करवाने वाले हैं, नेचर ऑफ रूट्स पे हम क्वेश्चंस करवाने वाले हैं। ठीक है, देख लो ध्यान से। ठीक है, समझ आ रहा है, क्लियर है फंडा? चलिए चलिए, शाबाश शाबाश, बहुत अच्छे। ये था लास्ट पार्ट आपका। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चंस की ओर। अब बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं भाई, रूट्स के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर एमसीक्यूज बेस्ड क्वेश्चंस में हम के की वैल्यू पूछेंगे आपसे कि भाई रियल रूट है तो क्या होगा, नॉन रियल रूट है तो के की वैल्यू क्या होगी। के क्या है, के हो जाता है आपका कोफिशिएंट ऑफ एक्स हो जाता है, एक्स स्क्वायर हो जाता है, कांस्टेंट टर्म हो जाती है। अब वो जब क्वेश्चंस पुटअप करेंगे, वैल्यूज पुटअप करेंगे, तो वहां आपको और डिटेल से समझ आएगा कि है क्या चीज। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन है find the nature of roots. पहला क्वेश्चन क्या है, नेचर ऑफ रूट्स हमें निकालना है।
भाई क्या नेचर है, ठीक है, मतलब डिस्क्रिमिनेंट में बात हो रही है, डी की बात हो रही है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद बोला है कि if the real roots exist find them. अच्छा, अगर रियल रूट्स हैं तो उनकी वैल्यू निकालो, ठीक है, अगर डिस्क अगर रियल रूट है तो उनकी वैल्यू निकालो, रियल नहीं है तो छोड़ दो वैसे ही, बोल दो कि भाई no real roots, no real roots करके उसको छोड़ दो ऐसे ही, ठीक है। दो पार्ट्स हैं, अब इनमें से एक पार्ट हमारा, एक पार्ट आपका, ठीक है, बराबर बांट दिए। नहीं, ऐसा नहीं है, आपको भी सॉल्व करना पड़ेगा तभी जाके, हम सारे सॉल्व कर देंगे तो फिर ऐसे तो बात नहीं बनेगी ना। तो जो सेकंड फर्स्ट वाला है, फर्स्ट वाला कर लोगे, हर बच्चा कर लेगा, बट थर्ड वाला जो सेकंड वाला जो पार्ट है उसमें क्या है, उसमें आप देख पाओ तो रूट है, रूट की टर्म है, तो वो थोड़ा दिक्कत देगा, तो इसीलिए हम करवा देते हैं रूट, ठीक है, ये है। अब ये लिखा है यहां पे, ठीक है, चलिए सॉल्व करें। क्या चेक करना पड़ेगा, डिस्क्रिमिनेंट चेक करना पड़ेगा, डिस्क्रिमिनेंट चेक करना पड़ेगा। तो यहां से पहले तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर मतलब ए है थ्री, बी आपका है फोर माइनस का, माइनस का four root three and C की वैल्यू है फोर, सी की वैल्यू क्या है फोर। डी की वैल्यू निकालते हैं, डी होता है b square minus four A C के बराबर। तो जब वैल्यू पुट करी तो बी की वैल्यू कितनी है भाई, माइनस का फोर रूट थ्री, इसका स्क्वायर माइनस का फोर, ए की वैल्यू कितनी है थ्री और सी की वैल्यू कितनी है, सी की वैल्यू है फोर। सॉल्व कर लेते हैं तो ये बन जाएगा 48, भाई 48 ही बनेगा, माइनस का four into root three, minus का फोर इंटू माइनस का four sixteen, root three into root three क्या बन जाएगा three, sixteen into three forty eight ही होता है, ठीक है। सिमिलरली अच्छा यहां पे भी सिक्सटीन ही बन रहा है, देखो फोर इंटू फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, माइनस का फोर्टी एट, मतलब ये तो जीरो आ गया। डी की वैल्यू कितनी आ गई, ये तो शून्य आ गया, डी क्या आ गया, जीरो आ गया। तो हमें पता है अगर डी जीरो के बराबर है तो क्या होगा, टू इक्वल रियल रूट्स, क्या होगा, टू इक्वल रियल रूट्स होगा। तो जैसा कि क्वेश्चन में बोला था अगर रियल रूट्स हैं तो उनकी वैल्यू निकालिए। तो ए बी सी हमें पता है, डिस्क्रिमिनेंट हमें पता है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाएंगे और वैल्यू निकालेंगे फट से। होता क्या था, वो होता था x is equal to minus का b plus minus square root of b square minus का फोर ए सी, जिसकी वैल्यू हमारी जीरो है, डिवाइडेड बाय टू ए।
<coughs> सॉरी, ठीक है, तो यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x will be equal to minus का b, b की वैल्यू क्या है, माइनस का फोर रूट थ्री, ये बन जाएगा पॉजिटिव का root three, four root three plus minus b square minus four A C अभी निकाला है वो है zero, divided by two a, a की वैल्यू कितनी है थ्री, ए की वैल्यू कितनी है थ्री, तो ये है हमारा रूट। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि भैया यार ये तो एक ही आ रहा है, मतलब ये तो खत्म हो गया, ये इस तरीके से बन जाएगा, ये ऐसा बन जाएगा, टू है और ये थ्री है, ये ऐसा बन जाएगा four root three divided by, या सिंपल कैलकुलेशन कर दो तो ये बन जाएगा two, two root three by two root three by three. ये तो एक ही बना, दूसरा कहां है, ये तो एक ही बना, दूसरा कहां है? आप तो बोल रहे थे कि दो होंगे, दो होंगे, दो होंगे, बट ये तो एक ही है। तो मैं बोलूंगा बच्चे फिक्र मत करो, ये एक ही है ना, एक और इसके साथ लगा दो, सेम है। एक इसलिए निकला है क्योंकि दोनों के दोनों सेम है, ये इस तरीके से है। रूट्स क्या है इसके, ये है, ये है पहला, ये है दूसरा। क्योंकि हमने बताया था जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो के बराबर हो जाता है तब जो रूट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, टू इक्वल रियल रूट्स। तो ये दोनों क्या है, दोनों रूट्स है, एक दो, दो रूट्स होंगे, इक्वल है तो एक ही वैल्यू आती है, इसीलिए हम बोलते हैं टू इक्वल रियल रूट्स। इसके रूट्स क्या होंगे, ये रहे आपके सामने। ठीक है, आया समझ, क्लियर है फंडा, देख लो ध्यान से। सिंपल क्या किया, डिस्क्रिमिनेंट निकाला, डिस्क्रिमिनेंट निकाल के फिर उसके बाद तो सॉल्व कर दिया, खत्म कहानी। ठीक है, ए पता था, बी पता था, डी पता था, वैल्यू पुट करी तो उसके बाद हमने सिंपल क्या कर दिया, सॉल्व कर दिया। ठीक है, फिर उसके बाद by using quadratic formula, quadratic formula लगा के फिर इसको हमने सॉल्व कर दिया, खत्म, है ना, सिंपल इजी पीजी। चलिए अब एक वर्ड प्रॉब्लम quadratic equation का ही, इसके लिए आपको मिलता है एक मिनट का टाइम। देखते हैं कितने बच्चे बता पाएंगे। अब तक बुकिश क्वेश्चन ही हुए हैं, सिर्फ बुक लैंग्वेज के क्वेश्चंस करवाए हैं जो कि इजी है कंपैरेटिव बाकी क्वेश्चंस के। ठीक है, एक मिनट का टाइम दिया जाता है आपको, देखते हैं कितने बच्चे हैं जो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाते हैं। लो हम साइड हो गए स्क्रीन से ताकि आप लोगों को पता लगता रहे कि भाई कि क्वेश्चन दिखता रहे, फिर कहीं ये बच्चे आप ना बोलो कि भैया दिख तो रहा नहीं है क्वेश्चन, है ना। चलिए लिमिटेड टाइम, अच्छा ये आगे चला गया, okay okay fine fine, sorry sorry, ये हम करते करते रिमोट भी छेड़ दिया। थर्टी सेकेंड्स लेफ्ट, हाँ जी, क्वेश्चन है कि इफ सो, अच्छा बोला क्या गया है, is the following situation possible, if so, अगर पॉसिबल होती है तो बताइए कि determine the present age, present age find करनी है किसकी, the sum of the age of two friends is, अच्छा दो दोस्तों की एज का सम कितना है, 20 है। 4 ईयर एगो, 4 साल पहले उनकी एज का प्रोडक्ट कितना था, 48 के बराबर था। टाइम हो गया है खत्म, ठीक है। पहले तो Quadratic equation बनानी है, Quadratic equation बना के दोनों दोस्तों की एजेस बतानी है, ठीक है। तो मैंने बोला यार ये क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन कहाँ है, ये तो लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल का क्वेश्चन है। अब ये चीज बड़ी ध्यान वाली है, ये जो क्वेश्चन है ये क्वाड्रेटिक का इक्वेशन का है, गड़बड़ मत मचा देना, एक्स और वाई मत ले देना यहां, ठीक है, नहीं तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। यहां हमने क्या बोला है कि present age sum of two friends, मैंने बोला कि एज ऑफ फर्स्ट फ्रेंड, एक की एज बोल दी, वो किसके बराबर है, एक्स के बराबर है। जैसा कि हमें बोला गया है क्वेश्चन में, दोनों का सम कितना है, 20 है। तो जो सेकंड फ्रेंड होगा, सेकंड फ्रेंड होगा उसकी एज क्या हो जाएगी, उसकी एज हो जाएगी 20 माइनस एक्स। अब बन गया एक ही वेरिएबल, ठीक है। ऐसे मत कर देना, एक फ्रेंड एक्स दूसरा friend y, x plus y is equal to क्या बन जाएगा, 20, ठीक है। वैसे कर भी सकते हो, ऐसा नहीं है, बट फिर वही बात है, आपको सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाना पड़ेगा, x into y is equal to, मतलब एक्स प्लस फोर या x minus four y minus four, दोनों का प्रोडक्ट 48 होगा, फिर वो वाली चीज करनी पड़ेगी, ठीक है। बट Quadratic equation से होता है तो कहां जा रहे हो लीनियर इक्वेशन में, ठीक है। पहला, दूसरा, दोनों फ्रेंड की एज आ गई। अच्छा, अब थोड़ा आगे हम गए तो आगे बोल रखा है कि चार साल एगो, चार साल एगो, मेरे को नहीं, चलो मैं बोल रहा हूं, मेरे को ना इंग्लिश आती ही नहीं है, मेरे को नहीं समझ आ रहा कि पास्ट में बात हो रही है कि प्रेजेंट में बात हो रही है। दो चीजें मैथ्स में याद रखने वाली बात है, अगर एज के क्वेश्चन आएंगे तो क्या, अगर वॉज यूज हो रहा है, वर यूज हो रहा है, तो इस दोनों का मतलब क्या है, पास्ट में बात हो रही है। पास्ट मतलब जो गया कल उस बारे में बात हो रही है। और अगर विल की बात हो रही है, वुड की बात हो रही है, शैल की बात हो रही है, तो क्या है, फ्यूचर की बात हो रही है, आने वाले कल की बात हो रही है, आने वाले कल की बात हो रही है, ठीक है। तो यहां अगर हम देखें तो यहां तो मेरे को सीधा सीधा वॉज दिख गया, वॉज दिख गया, मतलब पास्ट में गए हैं ये भाई साहब, पास्ट में गए हैं और चार साल पहले गए हैं। तो चार साल पहले ये जो x थे ये कितने होंगे, ये होंगे x माइनस फोर, ठीक है।
और ये जो दूसरे भाई साहब हैं ये कितने होंगे, ये होंगे 20 माइनस का x माइनस का 4। और इन दोनों का जैसा कि बोला गया है चार साल पहले पहला दोस्त x माइनस फोर था, दूसरा दोस्त था 20 माइनस एक्स माइनस का 4। इन दोनों का प्रोडक्ट का एज कितना था, इन दोनों की एज थी चार साल पहले, जब उनका प्रोडक्ट करेंगे मतलब मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा 48। ये काम की चीज है आपके लिए, ठीक है, ये काम की चीज है, ठीक है। अच्छा इतना हो गया, चलो थोड़ा सा मेहनत करके इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये तो x माइनस फोर ही रहेगा, इसको क्या ही सॉल्व करें, ठीक है। अच्छा इसको सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा 16 माइनस का x, 16 माइनस का x, और जो कि किसके बराबर आ रहा है भाई, वो 48 के बराबर आ रहा है। 48 क्या आ रहा है, चलो सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा 16x, ठीक है, माइनस का 64 प्लस का 4x एंड माइनस का एक्स स्क्वायर जो कि 48 के बराबर है, ठीक है। इतना समझ आ गया। अब सारी इक्वेशंस को एक साइड लेके चलेंगे, ये सारी की सारी टर्म्स जब इधर आएंगी तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर पॉजिटिव का, इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये बनेगा 20, बट उधर जाएगा तो बन जाएगा माइनस का 20x, माइनस का 20x ही बनेगा भाई। ये एक्स स्क्वायर जब उधर गया तो क्या बन गया, पॉजिटिव का बन गया, पॉजिटिव का एक्स स्क्वायर, ठीक है। अच्छा इन दोनों को ऐड करेंगे, प्लस का 20 इधर बन रहा है बट लेके गए हैं हम उधर तो क्या बन जाएगा माइनस का 20। 64 यहां क्या है, नेगेटिव का है, वहां जाएगा तो क्या हो जाएगा भाई, पॉजिटिव का हो जाएगा। किसका हो जाएगा, <coughs> सॉरी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव का हो जाएगा। तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा पॉजिटिव का one one two is equal to zero, eight twelve और टेन और eleven is equal to zero. अब इसको सॉल्व करना, quadratic equation बना दी है, एज आप फाइंड कर सकते हैं कि नहीं फाइंड कर सकते हैं वो कैसे पता लगेगा, by using quadratic formula, by using quadratic formula. Factorization method से भी कर सकते हो, फैक्टराइजेशन मेथड से भी कर सकते हो, बट जैसा कि हमें बोला गया है हमें पहले बताना है कि पॉसिबल है कि नहीं है, मतलब पहले हमें क्या निकालना है, डिस्क्रिमिनेंट निकालना है। और डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, वो होता है बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, अगर पॉसिबल है तो फिर आगे वैल्यूज आप लोग बड़े आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। बी स्क्वायर करेंगे तो माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड, ठीक है, माइनस का भाई फोर ए, ए कितना है वन और सी कितना है वन वन टू, इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा चार सौ, और माइनस में अगर करेंगे तो देखो बड़ा इंटरेस्टिंग केस बन गया, four eight four four eight, four four eight, आ क्या रहा है नेगेटिव का फोर्टी एट, क्या रहा है नेगेटिव का फोर्टी एट, मतलब जो डिस्क्रिमिनेंट है वो तो जीरो से छोटा हो गया, तो इस केस में क्या होता है, नो रियल रूट्स, नो रियल रूट्स, कोई भी रियल रूट्स नहीं होंगे। तो रियल रूट्स जब नहीं होंगे तो यहां केस पॉसिबल ही नहीं है। रियल रूट्स का मतलब है रियल वैल्यू आ ही नहीं सकती, रियल वैल्यू नहीं आ सकती मतलब हम एज फाइंड नहीं कर सकते, हम एज फाइंड नहीं कर सकते। तो ये चीज आपको करके दिखानी है। ए वन है, बी कितना है ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी एक्स और सी की वैल्यू है वन वन टू। क्लियर है सभी को? अच्छे से देख लो ध्यान से, देखो इजी था, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था, इजी था, अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। बट यहां से सीख क्या मिली? सीख मिली है कि आप लोगों को पता कैसे लगेगा कि फ्यूचर में बात हो रही है कि पास्ट में बात हो रही है, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पे ये थे आपके कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो अब तक करवाए थे, वो थे आपके सारे बुकिश क्वेश्चंस, बुक के क्वेश्चंस। अब जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो बोर्ड में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, जबरदस्त क्वेश्चन है, बिल्कुल एक एक नंबर ही वाले क्वेश्चंस है। हर एक क्वेश्चंस अपने आप में बहुत ही टेढ़ा है। अच्छा, एक केस स्टडी भी है हमारे पास, अच्छा एक केस स्टडी भी है, okay okay fine fine fine, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर ये रहा, पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर ये रहा। इसके लिए आपको टाइम मिलता है फिर से एक मिनट का, ठीक है, मात्र एक मिनट का। चलो भाई उधर की तरफ जाओ, जा भाई, चलो। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सिलेबस में नहीं है, अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम तो कैंसिल हो गया, बट क्वेश्चन ध्यान से पढ़ो, अपने आप समझ आ जाएगा क्या है, ठीक है। चलो देखते हैं कितने बच्चे इसको कर पाते हैं। क्वेश्चन क्या है? A motor boat whose speed is 18 kilometre per hour. एक मोटर की बोट है, मोटर मोटर की बोट नहीं, मोटर बोट, मोटर बोट होती है जिसमें ट्रर करके आवाज आती है, ठीक है। उसकी स्पीड है 18 kilometre per hour in still water. Still water मतलब ठहरा हुआ पानी, ठीक है। अब बोला गया है takes one hour more to go 24 kilometre upstream. Upstream मतलब ऊपर की तरफ चढ़ाई करने में एक किलोमीटर एक घंटा ज्यादा लेती है, और नीचे उतरने में एज कंपैरेटिव तो मतलब अगर नीचे उतरने में छह घंटे लेती है तो ऊपर उतरने में लेती है सात घंटे, ठीक है। तो हमें बोला गया है find the speed of stream, stream की स्पीड निकालो, मतलब पानी किस बहाव से बह रहा है, ठीक है। टाइम फिनिश, घंटी बज गई, टाइम हो गया फिनिश। तो देख पा रहे हैं, क्या देख पा रहे हैं हम कि क्वेश्चंस, चलो ठीक है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, रिकॉर्डेड क्लास है, ठीक है। चलिए बताएं, अच्छा, तो जैसा कि हमें फाइंड करने के लिए बोला है उसको x की वैल्यू पुट कर दो। मतलब कभी भी अगर ऐसा बोला जाए कि आपको ये फाइंड करना है तो उसको x पुट कर दो। जैसा कि हमें बोला है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, तो हमने बोला लेट स्पीड ऑफ स्ट्रीम, वो क्या मान ली, x मान ली, वो क्या मान ली, x मान ली। अब समझना थोड़ा सा भाई, स्ट्रीम की स्पीड तो x है, बोट की स्पीड है 18, ठीक है। अब मैं जा रहा हूं ऐसे ऊपर चढ़ाई पे, ठीक है, मैं जा रहा हूं चढ़ाई पे ऐसे, पानी कैसे आ रहा है ऐसे, तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम, ऑब्वियस सी बात है कम हो जाएगी। क्या होगा, बोट की स्पीड में स्ट्रीम की स्पीड माइनस हो जाएगी। मतलब अगर हम ऐसे ऊपर की तरफ जाते हैं तो कोई चीज होती है ना हमें पीछे की तरफ धक्का देती है, ऐसे पीछे की तरफ धक्का मारती है, तो वो क्या होती है, वो होती है स्ट्रीम की, वो होती है स्ट्रीम की स्पीड, वो माइनस हो जाएगी। अब अगर मैं नीचे की तरफ आ रहा हूं, ऊपर से कभी भी अगर नीचे की तरफ आओगे तो अगर साइकिल चलाई होगी ना आपने साइकिल, तो पैडल मारने की जरूरत नहीं होती, तो वो कैसे आती है, स्ट्रीम की स्पीड ऐड हो जाती है। तो यहां से हम दो चीजें देख सकते हैं कि यहां से दो चीजें देख सकते हैं क्या, कि speed of, speed of boat in upward, upward जब हम कर रहे हैं, अपवर्ड की तरफ जा रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी speed of boat 18 minus x, 18 minus x kilometre per hour, जब हम ऊपर की तरफ चढ़ रहे हैं, 18 माइनस एक्स, ठीक है, क्योंकि बोट की स्पीड ऑब्वियस सी बात है ज्यादा होगी, बोट की स्पीड ऑब्वियस सी बात है ज्यादा होगी। अब जब हम डाउन स्ट्रीम जा रहे हैं, डाउन स्ट्रीम जा रहे हैं तो स्पीड हो जाएगी ऐड, स्पीड क्या हो जाएगी भाई, ऑब्वियस सी बात है ऐड हो जाएगी। अच्छा, ये कॉन्सेप्ट समझ आया कि अपस्ट्रीम में माइनस क्यों होती है, डाउनस्ट्रीम में प्लस क्यों होता है? देखो सिंपल सी बात है, समझना। अच्छा, एक्सपेरिमेंट भी करके दिखा देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारा रिमोट है, अच्छा इसका टीवी का रिमोट है, यहां पे अगर मेरे को इसको ऐसे ऊपर की तरफ चढ़ाना है तो थोड़ा सा मेरे को धक्का देना पड़ेगा, पुश करना पड़ेगा, तो पुश करना पड़ेगा तो कुछ तो है जो इस पेन को ऊपर जाने से रोक रहा है, है ना, तो ये क्या हो जाएगी भाई, माइनस हो जाएगी। बट अगर यहीं से यहां से मेरे को पेन को ऐसे नीचे की तरफ करना है तो ये अपने आप नीचे आ जाएगा, अपने आप नीचे भी आ गया, खिसक गया, देखो ये नीचे ऐसे खिसक गया, ठीक है, तो ये क्या है, ऐड हो रही है, इसकी स्पीड हो रही है ऐड। बट जब हम ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं तो स्पीड क्या हो रही है, कम, तो स्पीड का मतलब माइनस और स्पीड ऐड मतलब एडिशन, स्पीड क्या हो जाएगी ऐड। तो अपस्ट्रीम में माइनस होता है और डाउनस्ट्रीम में क्या होता है, डाउनस्ट्रीम में होता है एडिशन, स्पीड की एडिशन, ठीक है। अब जो कितना किलोमीटर पार किया भाई, 24 किलोमीटर पार किया, और दोनों का डिफरेंस कितना है, एक घंटे का है। दोनों का डिफरेंस कितने का है, एक घंटे का डिफरेंस है। अच्छा, एक घंटे का डिफरेंस है मतलब पहले तो मैंने ये देखा कि टाइम अपस्ट्रीम में कितना लग रहा है, टाइम अपस्ट्रीम में लग रहा है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अच्छा ये तो चलो ये भी बता देते हैं, देखो ये तो आपको पता होगा कि distance is equal to speed into time, ये तो पता ही होगा, distance is equal to speed into time, ये तो फिजिक्स में पढ़ा यार, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा सभी बच्चों ने। Distance is equal to speed into time, मेरे को डिस्टेंस पता है, स्पीड में अभी बात ही कर रहे हैं। डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है 24 किलोमीटर। तो सबसे पहले मैंने बोला कि टाइम इन अपस्ट्रीम चढ़ने में कितना टाइम लगा है, तो डिस्टेंस बाय स्पीड ही होगा। डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है 24, और स्पीड कितनी है भाई, टाइम अगर निकालें तो चलो टाइम भी बता देते हैं लगे हाथ। टाइम क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड होगा, और स्पीड क्या है यहां, स्पीड क्या है अप में 18 माइनस एक्स, 18 माइनस एक्स, और ऐसे ही टाइम डाउन जाने में क्या लगेगा भाई, 24 बाय 18 प्लस एक्स, यही लगेगा। अब दोनों में डिफरेंस कितने का है, दोनों में डिफरेंस है एक घंटे का, दोनों में डिफरेंस कितने का है, एक घंटे का। क्लियरली बोला गया है कि takes 1 hour more to go 24 kilometre upward, ऊपर की तरफ जाने में एक घंटा एक्स्ट्रा लगता है। मतलब अगर दोनों का डिफरेंस निकाला जाए, मतलब ऐसा अगर किया जाए 24 बाय 18 माइनस एक्स माइनस का 24 by 18 plus x will be equal to एक घंटा। ये क्या होगा, एक घंटा। <coughs> ये इक्वेशन समझ आई सभी को, सभी को समझ आया, ये केस समझ आया? अगर ये केस समझ आ गया तो फिर खत्म क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन खत्म, फिर कुछ नहीं रखा इसमें, फिर कुछ भी नहीं रखा, फिर quadratic equation बनाओ और सॉल्व करो, ठीक है। ये समझ आ गया, फिर इसके बाद सॉल्व करना इज मच मोर इजियर काम, ठीक है। अब 24 मैंने बाहर निकाल दिया दोनों में से ताकि मेरी कैलकुलेशन इजी बन जाए। कैलकुलेशन इजी बन गई, एलसीएम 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 लेके ये बन जाएगा 18 प्लस एक्स, ठीक है, माइनस का ब्रैकेट 18 माइनस का x divided by divided by 18 plus का x इंटू में 18 माइनस का x, और ये किसके बराबर है, 1 के बराबर है। ये पार्ट उधर चला गया, उधर चला गया तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 24। इसको जब सॉल्व करेंगे तो 18 और 18 कैंसिल हो गया, ये बन गया डिनोमिनेटर, तो उधर चला गया तो ये बन गया 2x। ये क्या बन गया 2x, ये माइनस इधर चला गया, ये प्लस का x बन जाएगा। 18 और 18 क्या हो जाएंगे कैंसिल, x प्लस x क्या हो जाएगा भाई 2x हो जाएगा। ये जब उधर की तरफ जाएगा तो ये क्या बन गया a plus b a minus b का फॉर्मूला, जो कि क्या बन जाएगा a square minus b square, जो कि कितना हो गया 324 माइनस का x स्क्वायर, 324 माइनस का एक्स स्क्वायर। अब सॉल्व कर दो इसको, इसको सॉल्व कर दो, खत्म कहानी। ये बन जाएगा 48x is equal to 324 minus का एक्स स्क्वायर, quadratic equation बन जाएगी एक्स स्क्वायर प्लस में 48x माइनस का 324 इज इक्वल टू 0। अब इसको सॉल्व करना मेरे ख्याल से आपके भरोसे छोड़ सकते हैं, शायद इसको, इसको आपके भरोसे छोड़ सकते हैं क्या? X square plus forty eight x plus में 324, 324 कैसे आया? यहां पे हमने क्या यूज किया है, यहां यूज किया है ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी का फॉर्मूला, जो कि होता है A square minus B square. और 18 का स्क्वायर क्या होता है? 18 का स्क्वायर कितना होता है? 324 ही होता है। किसी को पता है कि नहीं पता है? हाँ भाई, एक बार चेक भी कर लेते हैं। हाँ जी बिल्कुल 324 ही होता है, ठीक है, 324 ही होता है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, क्लियर है। इसको सॉल्व तो कर सकते हो, यहां पे आप खुद करिए इसको, do it yourself. X की वैल्यू फाइंड करनी है। अब यहां पे x की वैल्यू देखो, कुछ भी क्वेश्चन में नहीं गिवन है, ये भी नहीं गिवन है कि आपको किस तरीके से करना है, फैक्टराइजेशन से करना है कर सकते हो, नॉर्मली क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से करना है कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। इक्वेशन आ गई आपके ऊपर है, टोटली आपके ऊपर है कैसे करना है। भाई इसके फैक्टर बनाने हैं, 48 आना चाहिए, फैक्टराइजेशन मेथड भी बताया है और बाय फॉर्मूला भी बताया है, इसको आप खुद कर सकते हो। अब यहां पे सॉल्व करवाना, इसके आगे सॉल्व करवाना थोड़ा सा गलत बात हो जाएगी, है ना, फिर ये आपके साथ नाइंसाफी वाला केस हो जाएगा। तो क्वेश्चन बड़ा अच्छा था। अब एक आपके लिए है ये क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन अब आपके लिए है, ठीक है। अब ये आप लोग करेंगे, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं, ठीक है। ये पाइप वाला क्वेश्चन है, एक पाइप है, अच्छा नहीं दो पाइप है, एक पाइप का डायामीटर दूसरे पाइप के डायामीटर से थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है, और दोनों मिला के आ, क्या भर रहे हैं, टैंक भर रहे हैं, और टैंक को भर रहे हैं कितनी देर में, अच्छा आधा ही भर रहे हैं, आधा ही भर रहे हैं, ठीक है। तो हमें निकालना है कि कितनी देर में भरा जाएगा टैंक, कितनी देर में टैंक को भरा जाएगा, ठीक है। ये है होमवर्क। अब अच्छा आप बोलोगे कि इतनी जल्दी होमवर्क, एक केस स्टडी है, वैसे बहुत कम चांसेस होते हैं कि quadratic equation में से केस स्टडी आती है, मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि अलजेब्रा में से एक ही केस स्टडी आएगी, बट वो आती कहां से है मैं वो भी बता देता हूं। केस स्टडी आती है आप पॉलिनोमियल से या अर्थमेटिक प्रोग्रेशन से, एपी से आएगी या पॉलिनोमियल से आएगी, ठीक है। बट बहुत कम चांसेस होते हैं कि quadratic equation से आए, बट अगर आ गई तो किस टाइप की आएगी वो देखिए। अगर बाय चांस आ गई तो, अगर बाय चांस आ गई तो ये देखो एक केस स्टडी हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए, ये बड़ी सी केस स्टडी है, मस्त, ठीक है, ये फिगर भी है। एक दो दोस्त हैं, क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, नो डाउट अच्छा क्वेश्चन है। केस स्टडी मैं फिर से बोल रहा हूं है इंपॉर्टेंट, बट चांसेस काफी कम होते हैं, मतलब वन आउट ऑफ फाइव चांसेस होते हैं, वन आउट ऑफ फाइव चांसेस होते हैं, बट फिर भी केस स्टडी है तो इंपॉर्टेंट तो है, इसीलिए फाइव स्टार है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है, Raj and Ajay are close friends. अच्छा, दोनों के दोनों क्या है, बहुत घनिष्ठ मित्र हैं, बेस्ट फ्रेंड लगा लो, ठीक है, क्लोज फ्रेंड्स हैं। Both the families are decided to go to Ranikhet. Ranikhet कहां है? रानीखेत बेसिकली उत्तराखंड में है, ठीक है, बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में शायद, पता नहीं, ठीक है। चलो रानीखेत जाते हैं, किससे? कार से जाते हैं, कार से जा रहे हैं बच्चे, ठीक है। राज की कार जो है उसकी स्पीड है एक्स किलोमीटर। अच्छा, ये ये है important, x kilometre. While Ajay cars travel five kilometre faster than Raj, ये इंपॉर्टेंट है। कभी भी केस स्टडी के क्वेश्चंस करते हो तो पेंसिल से मार्क कर लो क्या क्या डिजिट है और क्या चीज इंपॉर्टेंट है, पढ़ के आपको समझ आ जाएगा। जैसे यहां पे हमने देख लिया कि भाई राज की स्पीड है एक्स किलोमीटर पर आवर, राज की स्पीड नहीं है, राज की कार की स्पीड है। कहीं ऐसा लिख दो कि राज की स्पीड है एक्स किलोमीटर पर आवर, राज की कार की स्पीड है एक्स किलोमीटर पर आवर। अजय की कार की स्पीड है, अजय की कार की स्पीड कितनी है? राज की कार की स्पीड से पांच किलोमीटर ज्यादा है, पांच किलोमीटर पर आवर ज्यादा है, ठीक है। अच्छा, राज टुक फोर आवर्स, राज ने लिए हैं चार घंटे ज्यादा, मोर देन अजय। अच्छा, ऑब्वियस सी बात है, जब अजय की स्पीड ज्यादा होगी तो अजय जल्दी पहुंच जाएगा, राज धीरे धीरे पहुंचेगा, ठीक है। तो ठीक है, इतना हमें क्वेश्चन पूरा पूरा समझ आ गया है। अब बात करते हैं, अच्छा पूरा डिस्टेंस भी दे रखा है कि चार सौ किलोमीटर का डिस्टेंस है, लेकिन गए कहां से हैं ये तो बताया नहीं। अच्छा चलो डिस्टेंस तो बता दिया ना कि चार सौ किलोमीटर है, ठीक है। अब इस बेसिस पे ये चार क्वेश्चंस हैं, इनको सॉल्व करना है। ये चार क्वेश्चंस है और इन्हें हमें सॉल्व करना है। पहले तो फटाफट इक्वेशन बनाएंगे क्योंकि चारों क्वेश्चंस हमें लग रहा है एक दूसरे से कनेक्टेड है। पहला क्वेश्चन है what will be the distance covered by Ajay's car in two kilometre. Two hour में कितना डिस्टेंस अजय की कार ने कवर किया, ठीक है। What will be the quadratic equation described the speed of, अच्छा ठीक है, राज की स्पीड क्वाड्रेटिक फॉर्मूला बताना है। What will be the speed of Raj, Raj की स्पीड कितनी होगी, ठीक है। How much time took Ajay to travel 400 kilometre, अच्छा अजय को कितना टाइम लगा है, ठीक है। ये सारी चीजें निकाली हैं, चार क्वेश्चन है, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, ठीक है, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है। और ये रहा आपका पहला, अच्छा ये नहीं, ये तो सीधा क्वेश्चन है, यहां हम इक्वेशन बनाएंगे। तो जो हमने बोला गया है वो हम लेंगे भाई। तो राज की कार की बात करते हैं, राज कार स्पीड वो क्या क्या बोला है भाई, बोला गया है एक्स किलोमीटर पर आवर। कितना बोला है, एक्स किलोमीटर पर आवर बोला है, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद अजय, Ajay's car, Ajay की कार की स्पीड कितनी है, आ, राज की कार की स्पीड से पांच है ज्यादा, मतलब x plus five kilometre per hour. ठीक है, ये दो चीजें हमें गिवन है। अच्छा, और क्या गिवन है? और गिवन है कि चार किलोमीटर, ठीक है, और दोनों ने ट्रेवल किया है डिस्टेंस 400 किलोमीटर का। ये दो चीजें हमें पता है, बाकी आगे करते हैं सॉल्व। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन ये है हमारा कि what will be the distance covered by Ajay's car in दो घंटे में। अजय का की कार की स्पीड कितनी है? अजय की कार की स्पीड है एक्स प्लस फाइव। <clears throat> तो अजय की कार की स्पीड है x plus five kilometre per hour. अब हमें टाइम क्या बोल रखा है? दो घंटे में। दो घंटे में कितना डिस्टेंस कवर करना है ये पूछा गया है। अच्छा, सारी एक्स की फॉर्म में, तो मतलब अपने को भी एक्स की फॉर्म में निकालना पड़ेगा। तो बच्चों आप लोगों को पता होना चाहिए कि डिस्टेंस का फॉर्मूला होता क्या है। डिस्टेंस अभी बताया था, d is equal to speed into time. तो जो डिस्टेंस कवर किया अजय की गाड़ी ने वो किया two into x plus five kilometre. Units का ध्यान देना, किलोमीटर, ठीक है, kilometre per hour into R, R से आर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, सिर्फ किलोमीटर। तो कितना डिस्टेंस कवर किया है अजय की गाड़ी ने, two into x plus five, जो कि पहला ऑप्शन है, बाकी सारा गलत। ये रहा पहला। अच्छा, यहां ऑप्शंस भी दे रखे हैं आप लोगों को, कुछ कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप्स में, जैसे केस स्टडीज है, वैसे कम चांसेस होते हैं कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बने, बट फिर भी आप लोगों की, आप लोगों की इजी के लिए, आप लोगों की सेटिस्फेक्शन के लिए, आप लोगों के पढ़ाई के लिए थोड़ा सा क्वेश्चन आसान बनाने की कोशिश की है ताकि घबराओ ना आप, ठीक है। तो यहां से option number A is the correct answer, ठीक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, which of the following, which of the following quadratic equation describe the speed of Raj की कार की स्पीड कौन सा इसमें से डिस्क्राइब कर रहा है, इक्वेशन बनानी है, ठीक है। चलो अब वापस जाना पड़ेगा क्वेश्चन पे, वापस जाना पड़ेगा। तो राज की स्पीड थी x, राज की स्पीड थी x, तो quadratic equation कैसे बनेगी? तो यहां हमने बोला है 400 किलोमीटर ट्रेवल कर रहा है, राज ने कितना टाइम लिया 400 बाई एक्स, अजय ने कितना टाइम लिया 400 डिवाइडेड बाय एक्स प्लस फाइव। ये टाइम है, ये क्या है, time, time taken by Raj, T R, T R मतलब time taken by Raj, T A मतलब time taken by Ajay, time taken by Raj, time taken by Ajay, दोनों चीजें हमें पता लग गई। अब इसके बाद आगे सॉल्व करेंगे, तो क्या सॉल्व करेंगे देखो ध्यान से, time taken by Raj, time taken by Ajay, और दोनों के टाइम में कितने का डिफरेंस है भाई, चार घंटे का डिफरेंस है, और राज पहले पहुंच रहा है, दोनों के बीच में कितने टाइम का डिफरेंस है, चार घंटे का डिफरेंस है। मतलब यहां से हम बोल सकते हैं कि कहा गया कि 400 by x minus 400 by x plus five will be equal to, sorry 4, कितने का डिफरेंस था? 4 घंटे का डिफरेंस है ना, 4 घंटे का डिफरेंस है। ये भाई साहब एक्स्ट्रा टाइम ले रहे हैं 4 घंटे का, तो दिस माइनस दिस, 4 घंटे का डिफरेंस आएगा, जो कि क्या हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा। इक्वेशन बना लो, सॉल्व कर लो, खत्म कहानी। ठीक है, यहां से इजी करने की कोशिश करेंगे। 400 हमने बाहर लिया, अंदर की तरफ बच जाएगा x प्लस 5, एलसीएम भी साइड साइड ले लिया, माइनस का x, x इंटू में x प्लस 5, और ये बन जाएगा 4, 4 से 4 कैंसिल, ये बन गया 10, x से x कैंसिल, ये बन गया आपका 500, 5 बचा, 100 बाहर है, 500, ये टर्म उधर गई तो ये क्या बन गया, एक्स स्क्वायर प्लस में 5x। अच्छा, इसको सॉल्व किया तो ये क्या बन गया, एक्स स्क्वायर प्लस में 5x माइनस का 500 is equal to 0। Equation कौन सी है, कहां है, ये खत्म, ये खत्म, मतलब ऑप्शन नंबर सी। कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सी। चलो अच्छा है, यहां पे आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी हो गया और आपका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस तो केस स्टडी तो हो ही रहा है, है ना, क्लियर है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the speed of Raj? X की वैल्यू निकालनी है हमें, क्या निकालनी है, एक्स की वैल्यू। देख लो, ये वाला क्वेश्चन इससे कनेक्ट है, ये वाला क्वेश्चन नेक्स्ट वाले क्वेश्चन से कनेक्ट है, तो ये क्या है, ये फाइंड करना है हमें एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स माइनस का five hundred is equal to zero. क्या ये वैल्यू अब आप लोग नहीं निकाल सकते? यही है ना, हम्म, ये वैल्यू नहीं निकाल सकते, आसानी से निकाल सकते हैं। क्या होगी राज की स्पीड? एक्स होगी। एक्स की value by using factorization method, by using quadratic formula, दोनों मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो इसको, दोनों मेथड से सॉल्व कर सकते हो। और अगर इसको और बढ़िया बताएं तो ये आपका बन रहा है, आ, हम तो इसको सॉल्व करना चाहेंगे फैक्टराइजेशन मेथड से, तो ये बनेगा 50 इंटू टेन, नहीं 50 इंटू टेन नहीं बनेगा क्योंकि 5 बनेगा, तो यहां पे हमें लेना पड़ेगा 5 इंटू, अच्छा ठीक है, 5 into five into five into two into two, तो जैसा कि है 5 बचना चाहिए, तो यहां पे ये बनेगा 25 और ये बन जाएगा 20। लो हो गया सॉल्व। 25 इंटू ट्वेंटी क्या बनता है, 500 ही बनेगा, 500 ही बनेगा, बट माइनस का है तो एक माइनस का बन जाएगा, क्योंकि माइनस का है, माइनस का है, तो यहां से हमें क्या लेना पड़ेगा भाई, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस का ट्वेंटी एक्स माइनस का five hundred is equal to zero. X common out लिया, एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव बाहर आया, माइनस का ट्वेंटी बाहर लिया, एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव फिर से बाहर आ गया और इज इक्वल टू जीरो। जब इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स माइनस का ट्वेंटी एंड एक्स प्लस का ट्वेंटी फाइव, X की वैल्यू जीरो, अच्छा x की जब सॉल्व करेंगे तो यहां से क्या आ जाएगा, या तो x आएगा ट्वेंटी या x आएगा माइनस का पच्चीस, और स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती है, स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती, मतलब बीस किलोमीटर पर आवर। आंसर कौन सा करेक्ट है, बीस किलोमीटर पर आवर, जो कि ऑप्शन नंबर ए है। क्लियर है भाई, सिंपल सा फैक्टर। देखो हमने फैक्टराइजेशन मेथड किया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको भी फैक्टराइजेशन मेथड करना है। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला पुट कर सकते हो सिंपल सा, ठीक है। हमें क्वाड्रेटिक थोड़ा सा as comparative to quadratic formula factorization थोड़ा सा आसान लगता है, ठीक है। तो हर किसी का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है, तो आप लोग नॉर्मली चाहो तो उससे कर सकते हो, ठीक है। ये रहा इसका ऑप्शन नंबर ए, बाकी बी भी इनकरेक्ट, सी भी एंड डी भी, ठीक है। अब ये आपका खुद का क्वेश्चन, ये आपका है होमवर्क, करो इसको खुद। क्या फाइंड करनी है, अजय की स्पीड फाइंड करनी है ना, ना क्या फाइंड करनी है, अजय का टाइम फाइंड करना है, अजय का टाइम फाइंड करना है। पहले तो अजय की स्पीड कितनी होगी वो फाइंड करो। स्पीड ऑफ अजय वो कितनी है भाई, पांच किलोमीटर ज्यादा है, पांच किलोमीटर पर आवर ज्यादा है किसके, किससे, राज से, तो इसकी कितनी हो जाएगी, अजय की स्पीड कितनी हो जाएगी, इसकी अगर बीस थी तो इसकी कितनी होगी, पच्चीस kilometre per hour, पच्चीस kilometre per hour. Distance ये रहा, स्पीड ये रहा, टाइम क्या रहा वो आपका काम, होमवर्क, ठीक है। चलिए तो ये था आपका चैप्टर। अच्छा एक क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव टाइप जरूर करवाना <coughs> बनता है, <coughs> क्योंकि जैसा कि फॉर्मेट आजकल आ रहा है कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, तो ऐसा ऑब्जेक्टिव टाइप उठाएंगे कि गजब ही हो जाए, है ना। Next level, next level, next level question है। वैसे इसको होमवर्क देना चाहिए, बट चलो ठीक है। क्वेश्चन क्या है, the value of k for which the quadratic equation this has real and equal roots. अच्छा नहीं, होमवर्क है, बिल्कुल होमवर्क है, ये भी होमवर्क है। क्वेश्चन हम सोच रहे थे कि करवा दें, बट नहीं, होमवर्क है। क्यों होमवर्क है? देखो क्वेश्चन में बोला गया है real and equal roots. Real and equal roots कब होता है? जब डिस्क्रिमिनेंट जीरो होता है। डिस्क्रिमिनेंट मतलब b square minus four A C zero होता है, मतलब बी स्क्वायर किसके बराबर होगा? फोर ए सी के बराबर होगा। अब यहां पे हमें क्लियरली क्या गिवन है, quadratic equation ये गिवन है, जहां पे ए की वैल्यू कितनी है सिक्सटीन, बी की वैल्यू कितनी है फोर के और सी की वैल्यू कितनी है नाइन। इसमें पुट करो, आंसर पाओ। वैल्यू पुट करनी है, सॉल्व करना है, सिंपल। बताओ कौन सा आंसर होगा के की वैल्यू का, ठीक है। ये खुद से करने वाला अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करना इसको करने की, ठीक है, ट्राई करना इसको करने की। बड़ा प्यारा अच्छा लास्ट में बड़ा प्यारा क्वेश्चन मिला है, फिर होमवर्क दे दिया हमने। बहुत सारे क्वेश्चंस होमवर्क के तौर पे दिए हैं, क्योंकि प्रैक्टिस जितनी ज्यादा करोगे उतना ही आप लोगों के लिए बढ़िया होगा। हम यहां क्लास में करवा के चले जाएंगे, आ, हम तो कर देंगे, लेकिन फिर जब आप खुद से करने बैठोगे तो भूल जाओगे, अरे करा तो था, करा तो था, कैसे करें, फिर दोबारा वीडियो देखते हैं, फिर वो चीज ना थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती है, ठीक है। चलो, तो यहां पे होता है आपका quadratic equation का वन शॉट फिनिश, यहां होता है quadratic equation फिनिश। अब आप लोग हमें बताओ कि नेक्स्ट चैप्टर आपको कौन सा चाहिए quadratic equation के बाद। Arithmetic progression, polynomials and algebra में ही आपका quadratic equation भी फिनिश हो गया है। एक लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल बचता है, अगर आप बोलते हो तो वो भी करवाएंगे, बट अगर कोई दूसरा चैप्टर आप लोगों को पढ़ना है जो कि लगता है आपको कि यस ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये वाला पढ़ा दो भैया, ये वाला पढ़ा दो, ये वाला ज्यादा जरूरी है, ठीक है, हाफ ईयरली में आ रहा है हमारे, ये वाला पढ़ा दो, ये वाला हमसे हमसे बिल्कुल नहीं हुआ, समझ नहीं आया है, तो ये वाला पढ़ा दो, तो वो चैप्टर हमें बताओ कमेंट्स करके, और क्लास को लाइक जरूर करना, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नेक्स्ट वन शॉट के साथ, सेम इसी टाइम पे इसी जगह पे। तब तक के लिए bye bye, tata, take care and a good night, ठीक है। चलो धन्यवाद।